मैं कभी सुबाब कभी भी किसी भी टाइम आजाता हूं कि foundation वाले जो बच्चे आते हैं तो वो parents के साथ आते हैं और parents से मिलना ही जरूरी होता है तो उनसे मिलना जरूर रहता है तो आज जैसे मैं आया तो parents से वो वहीं से उसी स्कूल, मतलब जो बच्चा था उनका वो उसी स्कूल से था जिससे मैं पढ़ा हूँ, पहले तो हाँ, अच्छा लगा, बट, मतलब जब मेरी उनसे बात हुई तो मुझे ऐसा, मतलब पैरेंट्स अच्छी फैमिली से थे, और बार-बार उनके दिमाग से एक आवज नहीं हरी, हलो, तो कि घर पे बच्चा AC में रहता है, यहाँ पर कैसे रहेगा, यह सारी चीज़े, तो पैरेंट्स, जो पैरेंट्स में फादर की इच्छा ये थी कि बच्चा घर पे ही रहे, मतलब उधर ही किसी और फिल्ड में है, लेकिन मदर की इच्छा ये थी, कि वो बच्चा जो है, डिफेंस में जाए, और उनके ही, उनकी जो मदर थी, उनके रिलेशन में, उनके कोई रिलेशन में ऐसा रहा होगा, जो भुजर्ग होगा, कि वो उसमें था, डिफेंस में, अवोर्ड, उसमें ही था, ओफिसर रेंक में ही था, तो उनकी कैप, जब लेकिन आपको एप्दिन इज्ञत भर लाँगा बैग में तो इसलिए मेरा बच्छा बहुत होशार है इंटेलिजेंट भी है थोड़ा सा शाई है तो मैंने का शाई तो जूते लग लग के हो जाएगा ठीक और बस यही उनका कहना था कि I just want this thing मुझे यह चाहिए तो मतलब आजकल कही बार ऐसा होता है कि parents इतने ज़्यादा सूचते हैं आजकल बच्चों के बारे में और यह motivation देता है कि family से अच्छे हैं कुछ जुरुत नहीं है वो बलग कि अगर नहीं भी बच्चा काम करेगा तो अभी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन फिर भी comfort zone छोड़के और 11th class में बच्चे को यहाँ छोड़ना के वल इसलिए कि reputation और यह तो आज भी दुनिया इस दुनिया में से लोग हैं जो इस चीज के लिए काम करते हैं जैने सिर्फ इसी से मतलब नहीं है पैसा जॉब यह सब तो यह बहुत ही अच्छी प्रहश्स कि अच्छी चाहँ जज से लोग में पर शॉब यह जोप। ऑनी चाहँ इस द्यूब यह जोग करता दुनिया नहीं है झाल रहाँ जाल एल इसलिए हैं लोग्ढ़ः फटॉब यह डिखने लोगण से दूजित परीदूब यह जूब यहाँ पर बहाँ पर